आज है दिनांक 19 जून 2021 और हम डिस्कस करने वाले हैं आज के CURRENT AFFAIRS. दोस्तों, मेरा नाम है NEERAJ भारद्वाज और स्वागत है आपका GK POST में। दोस्तों, हम इस चैनल पे डिस्कस करते हैं daily current affairs, general knowledge और अन्य एजुकेशनल फैक्ट्स। अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। भारत ने श्रीलंका को 100 मिलियन डॉलर का ऋण दिया। हाल ही में भारत ने सौर ऊर्जा कवरेज का विस्तार करने के लिए श्रीलंका को 100 मिलियन अमेरिकी डॉलर लाइन ऑफ क्रेडिट प्रदान करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। श्रीलंकाई सरकार और भारतीय निर्यात आयात बैंक का आदान प्रदान भारत के उच्चायुक्त द्वारा श्रीलंका के राष्ट्रपति गोतबाया राजपक्षे और ट्रेजरी के सचिव एस आर अट्टीगल्ले ने बुधवार को श्रीलंका के राष्ट्रपति गोतबाया राजपक्षे की उपस्थिति में किया। श्रीलंका एक एशियन कंट्री है। श्रीलंका की राजधानी श्री जयवर्धनेपुरा कोटे है। सबसे बड़ा नगर कोलंबो है और यहाँ के राष्ट्रपति गोतबाया राजपक्षे हैं और श्रीलंका के प्रधानमंत्री महिंद्रा राजपक्षे हैं। यहाँ की मुद्रा श्रीलंकाई रुपया है। मध्य प्रदेश सरकार ने शुरू किया युवा शक्ति कोरोना मुक्ति अभियान। मध्य प्रदेश सरकार ने राज्य के लोगों को कोविड 19 महामारी के बारे में जागरूक करने के लिए युवा शक्ति कोरोना मुक्ति अभियान शुरू किया है। छोटे समूहों में कॉलेजों में छात्रों को कोविड अनुकूल व्यवहार और टीकाकरण के महत्व के बारे में जानकारी और विवरण दिया जाएगा। मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान के निर्देश पर राज्य के उच्च शिक्षा और तकनीकी शिक्षा विभाग द्वारा लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग के सहयोग से अभियान चलाया गया है। अभियान की प्रभावी रियल टाइम ऑनलाइन निगरानी के लिए एक मोबाइल ऐप भी विकसित किया गया है। ऐप के माध्यम से युवा शक्ति कोरोना मुक्ति अभियान की दैनिक गतिविधियों और प्रगति की समीक्षा की जाएगी। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है। मध्य प्रदेश का गठन 1 नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को हुआ। मध्य प्रदेश में बावन जिले हैं और सबसे बड़ा शहर इंदौर है। मध्य प्रदेश की राज्यपाल है आनंदीबेन पटेल और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हैं। भारत सरकार ने एक निजी व्यक्ति आशीष चंद्रोरकर को विश्व व्यापार संगठन में भारत के स्थायी मिशन में तीन साल के लिए काउंसलर नियुक्त किया है। मिशन में पहली बार किसी निजी व्यक्ति को नियुक्त किया गया है। चंद्रोरकर बेंगलुरु स्थित policy think tank Samahi foundation of policy and research के निदेशक हैं। विश्व व्यापार संगठन एक सौ चौंसठ सदस्यीय बहुपक्षीय निकाय है जो वैश्विक व्यापार से संबंधित है और भारत उन्नीस सौ पचानवे से इसका सदस्य है।
वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय जिनेवा, स्विट्जरलैंड में है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के सदस्यों की संख्या एक है। वर्ल्ड ट्रेड 1 जनवरी उन्नीस को स्थापित हुआ। इसके महानिदेशक नगोजी ओकोंजो इवेला है। डब्ल्यूटीओ की आधिकारिक भाषाएँ अंग्रेज़ी, फ्रेंच और स्पेनिश है। स्पोर्ट्स ब्रांड प्यूमा इंडिया ने युवराज सिंह के साथ साझेदारी का विस्तार किया। Global sports brand Puma India ने पूर्व भारतीय क्रिकेटर युवराज सिंह के साथ साझेदारी की है, जो एक दशक से अधिक समय से ब्रांड से जुड़े हुए हैं। क्रिकेट से फ़र्स्ट लेन की ओर बढ़ते हुए युवराज अब भारत में प्यूमा मोटर स्पोर्ट्स के चेहरे के रूप में एक नए अवतार में दिखाई देंगे, जो तेज कारों और खेल से प्रेरित फ़ैशन के लिए अपने जुनून का प्रदर्शन करेंगे। इसके साथ Yuvraj, Thierry Henry, Boris Becker और उसेन बोल्ट जैसे दिग्गजों की ब्रांड की वैश्विक लीग में शामिल हो गए हैं। प्यूमा विश्व स्तर पर Scuderia, Ferrari, Mercedes, AMG, Petronas Formula One team, Aston Martin, Red Bull Racing, BMW M motor sports और पॉर्श मोटर स्पोर्ट्स से जुड़ी हुई है। प्यूमा मोटर स्पोर्ट्स के लिए भारत सबसे बड़े बाजारों में से एक होने के साथ ब्रांड प्रदर्शन गियर से प्रेरित स्ट्रीट स्टाइल उत्पादों की बढ़ती मांग को भुनाने की कोशिश कर रहा है। प्यूमा के संस्थापक रुडोल्फ डासलर हैं। प्यूमा की स्थापना 1948 में हर्जोजे नेराच जर्मनी में हुई। प्यूमा के सीईओ है ब्यॉर्न गुल्डेन। इसका मुख्यालय हार्जोजे नेराच जर्मनी में है। स्टाइगार्क्ट्स कैरलिन्स केरल के नाम पर टार्डिग्रेड की प्रजाति का नाम रखा गया। केरल में स्टाइगार्क्ट्स कैरलेंसिस नाम की एक नई प्रजाति की पहचान की गई है। टार्डिग्रेड्स की इस छोटी और सख्त प्रजाति का नाम केरल के नाम पर रखा गया है। टार्डिग्रेड्स छोटी प्रजातियाँ हैं जिन्हें आमतौर पर वाटर बियर और मॉस पिगलेट कहा जाता है। वे इतने छोटे हैं कि उनका अध्ययन करने के लिए अत्याधुनिक सूक्ष्मदर्शी की आवश्यकता होती है। वे अपने आकार के बावजूद पृथ्वी पर सबसे कठोर जानवर भी हैं। केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम है और केरल का सबसे बड़ा शहर भी तिरुवनंतपुरम है। केरल में चौदह ज़िले हैं। केरल की राजभाषा मलयालम है। केरल का गठन एक नवंबर 1956 को हुआ था और केरल के राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान है और केरल के मुख्यमंत्री का नाम पिनराई विजयन है। कैबिनेट ने डीप ओशन मिशन को मंजूरी दी।
केंद्रीय मंत्रिमंडल ने जैव विविधता, जलवायु परिवर्तन के प्रभाव पर अध्ययन करने और तापीय ऊर्जा के स्रोत का पता लगाने के लिए एक अपतटीय समुद्री स्टेशन स्थापित करने के लिए पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय द्वारा प्रस्तावित डीप ओशन मिशन को मंजूरी दी है। यह मिशन संसाधनों के लिए गहरे महासागर की खोज करेगा और समुद्र के संसाधनों के सतत उपयोग के लिए गहरे समुद्र में प्रौद्योगिकियों के विकास में मदद करेगा। पाँच साल की अवधि में चार हजार सतहत्तर करोड़ रुपए के अनुमानित बजट में यह मिशन पूरा किया जाएगा। इसे चरणों में लागू किया जाएगा। पहला चरण 2021 से 2024 के दौरान लागू किया जाएगा। तीन साल के लिए पहले चरण की अनुमानित लागत 2823.4 करोड़ रुपए है। पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय इस मिशन को लागू करने वाला नोडल मंत्रालय होगा। जापान कोविड 19 वैक्सीन पासपोर्ट जारी करेगा। जापान अगले महीने से जापानी यात्रियों के लिए एक वैक्सीन पासपोर्ट उपलब्ध कराने जा रहा है, ताकि विदेश में पर्यटन और व्यापारिक यात्राओं को फिर से शुरू किया जा सके। यह सर्टिफिकेट डिजिटल के बजाय पेपर बेस्ड होगा। इसे अगले महीने से स्थानीय सरकारें जारी करेंगी। वैक्सीन पासपोर्ट, जिसे इम्यूनिटी पासपोर्ट या इम्यूनिटी सर्टिफिकेट के रूप में भी जाना जाता है, कागज़ के साथ साथ डिजिटल प्रारूप में एक दस्तावेज है। यह प्रमाण पत्र प्रमाणित करता है कि व्यक्ति किसी छूत की बीमारी से प्रतिरक्षित है या नहीं। यह क्लिनिक के मेडिकल रिकॉर्ड द्वारा सत्यापित टीकाकरण रिकॉर्ड या टीकाकरण प्रमाण पत्र से अलग है। इम्यूनिटी पासपोर्ट के कॉन्सेप्ट ने कोविड 19 महामारी के दौरान महामारी को रोकने और तेजी से आर्थिक सुधार की अनुमति के लिए ध्यान आकर्षित किया है। जापान की राजधानी टोक्यो है और जापान का सबसे बड़ा शहर भी टोक्यो है। जापान के सम्राट नारुहितो है। जापान के प्रधानमंत्री का नाम योशिहिदे सुगा है। जापान की मुद्रा जापानी येन है। वैश्विक शांति सूचकांक ग्लोबल पीस इंडेक्स में भारत 135वें स्थान पर है। ग्लोबल पीस इंडेक्स जीपीआई के पंद्रहवें संस्करण को हाल ही में जारी किया गया। यह सूचकांक एक स्वतंत्र देशों और क्षेत्रों को उनकी शांति के स्तर के अनुसार रैंक करता है। 2008 के बाद से आइसलैंड दुनिया भर में सबसे शांतिपूर्ण देश है। आइसलैंड, डेनमार्क, न्यूजीलैंड, पुर्तगाल और स्लोवेनिया जैसे अन्य देश सबसे शांतिपूर्ण हैं। भारत पिछले साल की रैंकिंग से दो पायदान ऊपर चढ़ गया है। यह 135वां सबसे शांतिपूर्ण देश बन गया है, जबकि दक्षिण एशिया क्षेत्र में पांचवां सबसे शांतिपूर्ण देश है। आईएमडी ने विश्व प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स जारी किया। विश्व प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक आईएमडी द्वारा संकलित किया गया है, जो दुनिया भर की अर्थव्यवस्थाओं पर कोविड 19 के प्रभाव की जांच करता है। इस सूचकांक में चौंसठ देशों में भारत तिरतालीसवें स्थान पर है। स्विट्जरलैंड इस सूची में सबसे ऊपर है और उसके बाद स्वीडन, डेनमार्क, नीदरलैंड और सिंगापुर का स्थान है। आईएमडी वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस रैंकिंग यह सूचकांक चौंसठ अर्थव्यवस्थाओं को रैंक करता है और यह आकलन करता है कि कोई भी देश अपने लोगों की समृद्धि को किस हद तक बढ़ावा देता है। इस सूचकांक ने 33 साल पहले डेटा और अधिकारियों के सर्वेक्षण प्रतिक्रियाओं के माध्यम से देशों की भलाई को मापकर देशों की रैंकिंग शुरू की थी। इसे आईएमडी वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस सेंटर द्वारा जारी किया जाता है। इसी नोट के साथ मैं आज की वीडियो समाप्त करता हूं। जय हिंद, वंदे मातरम।